नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त विजय विद्रोही। तो राजस्थान में bjp और Congress दोनों ही अब लोकसभा चुनाव में जुट गई हैं, दोनों पार्टियां। जयपुर में आज बैठक हुई bjp की, जिसमें मुख्यमंत्री थे, संगठन के लोग थे, पदाधिकारी थे और कुछ और सीनियर मंत्री भी थे, और कुल मिलाकर मंथन हुआ 11 सीटों पर। उधर दिल्ली में भी Congress की बैठक के बारे में बात सूचना आ रही है कि वहां भी 11 सीटों पर ही ज्यादा मंथन होना है। तो आखिर 25 में से ऐसी 11 सीटें कौन सी हैं जिन पर दोनों ही पार्टियों की सांस अटकी हुई है, या यूं कहा जाए कि bjp की सांस अटकी हुई है और Congress इन 11 सीटों को बड़ी उम्मीद से देख रही है। 25 में से ये 11 सीटें ऐसी हैं जहां पर विधानसभा चुनाव के हिसाब से देखा जाए तो Congress को bjp से ज्यादा वोट मिला है। अब आप जानना चाहेंगे कि ये 11 सीटें कौन सी हैं, तो पहले देखते हैं कि 14 सीटें कौन सी हैं जहां bjp अपने आप को फिलहाल के लिए सुरक्षित मानकर चल रही है। ये सीटें हैं जयपुर, चूरू, चूरू, दौसा, भरतपुर, भीलवाड़ा, बीकानेर, चित्तौड़गढ़, अजमेर, झालावाड़, जोधपुर, कोटा, पाली, राजसमंद और उदयपुर। लेकिन जहां 11 सीटों पर सांस अटकी है वो है जयपुर ग्रामीण की सीट है, जालोर है, झुंझुनू, करौली, धौलपुर, नागौर, सीकर, टोंक, सवाई माधोपुर, श्री गंगानगर, अलवर, बांसवाड़ा और बाड़मेर। तो इसमें आदिवासी बेल्ट की भी सीटें हैं, इसमें शेखावटी बेल्ट की भी सीटें हैं और इसमें पूर्वी राजस्थान की भी सीटें हैं, और खास तौर से जयपुर ग्रामीण की सीट भी है जहां से राज्यवर्धन राठौड़ थे जो अब मंत्री बन गए हैं भजनलाल सरकार में। कुल मिलाकर 6 सांसद चुनाव मैदान में खड़े किए थे, जिसमें से 3 जीते, 3 हारे। अब ऐसा होता नहीं है कि विधानसभा में जिस पैटर्न पर चुनाव लड़ा जाए, जिस पैटर्न पर वोट पड़े, वैसा ही वैसा लोकसभा चुनाव के संदर्भ में हो। आपको ध्यान होगा कि पिछले लोकसभा चुनाव में अब उसे पुलवामा का असर माने या मोदी जी की व्यक्तिगत इमेज का असर माने या टीना फैक्टर का असर माने, bjp को 58-59% वोट मिला था। 25 में से 16 सीटें ऐसी थी जहां bjp को 2 लाख के ज्यादा अंतर से bjp चुनाव जीती थी। ऐसे में तो bjp को आश्वस्त होना चाहिए, लेकिन bjp आश्वस्त नहीं हो पा रही है। और सुना है कि आज की बैठक में मोटे तौर पर लोकसभा चुनाव की चर्चा तो हुई, लेकिन ज्यादा ध्यान राम मंदिर वाले मुद्दे पर रखा गया कि कैसे राजस्थान से भी, जैसे देश भर में 2.5 करोड़ लोगों को भेजे जाने की योजना है, उसमें राजस्थान के हिस्से में 20,000 लोग हैं। bjp यहां चाह रही है 20 की संख्या दुगनी कर दी जाए, 40,000 50,000 लोग भेज दिए जाएं। हर लोकसभा सीट से 10,000 के हिसाब से देखा जाए तो 25 सीटें हैं तो 25 को आप 10 से गुना करिए तो इतने लोगों को भेजा जाए। इसको लेकर माथापच्ची होती रही।
एक बड़ा चक्कर है कि चूंकि भजनलाल सरकार नई नई आई है, जनता की उम्मीदों पर भी खरा उतरना है, चुनावी वायदों को पूरा करने की प्रक्रिया भी शुरू करनी है, तो स्वाभाविक है कि 19 जनवरी से तो विधानसभा का जो विशेष सत्र शुरू हो रहा है उसमें अंतरिम बजट पेश किया जाएगा, अगले छह महीने के लिए लेखानुदान लिया जाएगा, लेकिन इतने भर से काम नहीं चलेगा। कम से कम तीन बड़ी योजनाएं, तीन बड़ी योजनाओं की घोषणा तो भजनलाल सरकार को करनी ही पड़ेगी। एक जिसकी वो कर चुके हैं लेकिन उसका बजट पे प्रावधान करना पड़ेगा, 450 रुपए में बीपीएल परिवारों को गैस सिलेंडर मिलना। दूसरा, जैसा वादा किया था कि सत्ता में आए तो पेट्रोल और डीजल पर वैट सबसे ज्यादा है इंडिया में, इसकी समीक्षा करेंगे। समीक्षा करने का मतलब होता है कम करेंगे। समीक्षा करने का मतलब ये नहीं होता हमने समीक्षा कर दी और हम ये जो दाम है इससे संतुष्ट हैं और इसमें हम कोई कोई उतार चढ़ाव नहीं करने वाले। आपको कम करना ही पड़ेगा, उसके लिए बजट में प्रावधान करना पड़ेगा। और इसके अलावा तीसरा है किसानों को जो किसान सम्मान निधि के तहत छह हजार रुपया केंद्र सरकार देती है, राज्य सरकार ने कहा है कि वो बारह हजार कर देंगे, यानी छह हजार अपनी जेब से देंगे। तो ये तीन बड़ी योजनाओं को तो क्रियान्वित करना ही पड़ेगा, इसके बिना चुनाव मैदान में उतरना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। ये काम कैसे होगा? वहां जहां पांच लाख करोड़ से ज्यादा का कर्जा है, जहां पर एक एक आदमी के ऊपर सत्तर बहत्तर हजार रुपए का कर्ज है, जहां पे जीडीपी का 40 परसेंट से ज्यादा सरकार उधार ले चुकी है, ये देखना अपने आप में दिलचस्प होगा। चलिए थोड़ा शिफ्ट करते हैं कांग्रेस की तरफ। कांग्रेस में भी लोकसभा चुनाव को लेकर मंथन है, लेकिन पहले कांग्रेस के जो आला कमान है या उनके बड़े नेता हैं उनकी नज़र है कि आम आदमी पार्टी से समझौता कर लिया जाए, ममता के साथ समझौता हो जाए, यानी इंडिया पॉलिटिकल फ्रंट पर सीटों का निर्धारण हो जाए, उसकी ज़्यादा चिंता है। मोटे तौर पर राजस्थान में कांग्रेस 11 में जो सीटें हैं जिनकी अभी हमने थोड़ी देर बात की, वहां अपने आप को मजबूत पा रही है, लेकिन इसके लिए मजबूत उम्मीदवार भी उतारने होंगे। तो क्या अशोक गहलोत चुनाव लड़ेंगे? क्या सचिन पायलट को चुनाव लड़ाया जाएगा? क्या हरीश चौधरी चुनाव लड़ सकते हैं? क्या मानवेंद्र सिंह जो bjp की तरफ जाते दिख रहे हैं उनको रोका जाएगा? क्या भारतीय आदिवासी पार्टी के साथ, बाप पार्टी के साथ दक्षिणी राजस्थान में समझौता होगा? क्या सीपीएम को सीकर की सीट दे दी जाएगी? क्या करौली धौलपुर की सीट को में ले, को लेकर भी किसी तरह का मायावती से समझौता हो सकता है? कई सवाल हैं। इन सवालों के जवाब तो बाद में मिलेंगे, लेकिन पहले तो कांग्रेस बाड़मेर से लेकर कोटा तक वीडियो, वायरल वीडियो से जूझ रही है। नेताओं के गजब गजब के वीडियो सामने आ रहे हैं और नेता शर्मसार हैं या नहीं, लेकिन जो कोटा में सामने आया एक वीडियो शांति धारीवाल के बेटे का, जो कि पार्टी के अंदर एक पदाधिकारी हैं, तो उन्होंने कहा कि साहब ये डीप फेक है, लेकिन शिकायत दर्ज नहीं कराई है, जांच की बात नहीं की है। यह अपने आप में दिलचस्प बात है। बाड़मेर में भी जो एक वीडियो सामने आया है उसको लेकर bjp के लोग कह रहे हैं कि प्रताड़ित महिला के साथ न्याय होना चाहिए, लेकिन न्याय तो आप ही करेंगे, आप ही की सरकार है, सत्ता में तो आप ही हैं। भजनलाल सरकार के सामने एक सरदर्द सौ दिन की कार्य योजना का है। पहले ये जिम्मा अफसरशाही को दिया गया, फिर मंत्री बन गए, अब मंत्रियों की देखरेख में कहा जाएगा कि कार्य योजना बनाई जाएगी, अफसरशाही का भी सहारा लिया जाएगा। अफसरशाही में भी हमने देखा है कि पिछली सरकार में जो अफसर मौज करते रहे, जो अशोक गहलोत के बहुत करीबी रहे और जो bjp की विपक्ष में जब bjp थी उनके निशाने पर रहे, उनको वहीं का वहीं बरकरार रखा गया है। पद भी वही है, विभाग भी वही है, खास तौर से गृह विभाग और वित्त विभाग। वित्त विभाग का तो ये माना जा सकता है कि अंतरिम बजट भी पेश करना है और फिर फाइनल बजट भी लाना है, और जो अधिकारी हैं उनकी काबिलियत पर भजनलाल सरकार को भी शायद पूरा भरोसा है, या मोदी जी की उस सीख पर भरोसा है जो मोदी जी कहकर गए कि अधिकारी कोई पार्टी के नहीं होते, अधिकारियों से तो काम लेना पड़ता है, आपको योजनाएं बनाकर देनी है और अधिकारियों से उन योजनाओं का क्रियान्वयन कराना है। तो इसमें कितने सफल होंगे भजनलाल, ये भी देखना दिलचस्प रहेगा। अपराध की खबरें जरूर आ रही हैं, अपराध को रोकने की तरफ भी चीजें बढ़ रही हैं। कहीं चौराहे पर मुर्गा बनाया जा रहा है, कहीं बुलडोजर चलाया जा रहा है, लेकिन दर्दनाक खबरें भी आ रही हैं। आज ही मैं सुबह अखबार में पढ़ रहा था कोटपुतली की खबर, जिसमें तेरह चौदह साल की नाबालिग बच्ची और उसको कर्ज चुकाने के लिए बाप ने ही सुपुर्द कर दिया। ये उनकी मजबूरी हो सकती है, लेकिन लड़की ने जो नाम बताए हैं वो बड़े चौंकाने वाले हैं। उसमें बड़े रसूखदार लोगों के नाम हैं जिन्होंने उसके लड़की की साथ यौन शोषण किया, जो उनके पिता और दादा की उम्र के बताए जाते हैं। और अगर इनमें से कोई पदाधिकारी है, अगर इनमें से कोई सरकारी अधिकारी है या कोई दूसरा जिम्मेदार व्यक्ति है, तो खिलाफ कड़ी कार्रवाई तो बनती ही है। शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया।